सांसद जी, कल आपका नामांकन होगा, कितना बड़ा दिन होगा, कितना शुभ दिन होगा कल?
बहुत सौभाग्य बा हमार की मोदी जी का ये ऐतिहासिक चुनाव जो 400 पार के नारे को देश की जनता दे रही है, उसमें कल मुझे नामांकन भरने का मौका और सबसे बड़ा सौभाग्य है गुरु गोरक्षनाथ की तपोभूमि पे पूज्य महाराज जी का आशीर्वाद। नामांकन में अक्सर जाते नहीं हैं, ये पहली बार ऐसा लग रहा है गोरखपुर के नाम हमारे पिछले नामांकन में नहीं थे, हमने कभी उनको देखा नहीं कि नामांकन में राजनाथ सिंह जी के नामांकन में रहे शायद, और उसके बाद का हो, उसके बाद शायद हमरे नामांकन में हमके लगा था कि मैं बड़ा भाग्यशाली हूँ। देवतुल्य जन, जनता से मेरा निहोरा है, भोजपुरिया जितने भी मेरा समाज है, मेरे फैंस हैं, सब लोगन से हमारे को न्योता कहब, निहोराबाद चिरोटी करब कि आप लोग कृपया पधारें। काशी के बाद सबसे हॉट सीट भारत की गोरखपुर है और सबकी देश की दुनिया की मीडिया की निगाहें गोरखपुर पर हैं कि यहाँ का चुनावी समर हमारी यशस्वी प्रधानमंत्री जी को कितने लाख वोट उनके झोली में डालकर उनको एक सशक्त नेता जो बन चुके हैं और सशक्त बनाए, ये तपोभूमि एक एक वोट गिरे, कल उसका निवेदन होगा। और कल सबसे बड़ा आकर्षण का केंद्र पूज्य महाराज जी का भाषण जो एक शंखनाद के रूप में पूर्वांचल की धरती पर गूंजेगा, वो कल क्या कहेंगे तो मीडिया के लिए एक बहुत बड़ा आकर्षण होगा, क्योंकि हमको लगता है कल महाराज जी जरूर ऐसे सुंदर आशीर्वादी वचन, उनके आशीर्वचन होंगे जिसको देश की मीडिया के साथ साथ गोरखपुर, पूर्वांचल और भारत बड़ा आनंदित होगा, उत्साहित होगा, ऊर्जावान होगा और यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी को जिताने के लिए पूर्वांचल की धरती आत्मा फूंक देगी। कल का दिन बड़ा दिन है, महादेव की कृपा होगी, मौसम भी साथ दे रहा है। हर हर महादेव कल होगा। कल शंखनाद नहीं, बहुत बड़ा नगाड़ा बजेगा महादेव का जो हमको दिखाई दे रहा है।
और नामांकन से पहले पूजा अर्चना भी कहीं करेंगे?
हम कल मंदिर जाएंगे गोरक्षनाथ बाबा में, वहां पर हम जाप करेंगे, बड़ा जाप होगा।
शुभ दिन होगा कल।
बहुत सौभाग्य बा हमार की मोदी जी का ये ऐतिहासिक चुनाव जो 400 पार के नारे को देश की जनता दे रही है, उसमें कल मुझे नामांकन भरने का मौका और सबसे बड़ा सौभाग्य है गुरु गोरक्षनाथ की तपोभूमि पे पूज्य महाराज जी का आशीर्वाद। नामांकन में अक्सर जाते नहीं हैं, ये पहली बार ऐसा लग रहा है गोरखपुर के नाम हमारे पिछले नामांकन में नहीं थे, हमने कभी उनको देखा नहीं कि नामांकन में राजनाथ सिंह जी के नामांकन में रहे शायद, और उसके बाद का हो, उसके बाद शायद हमरे नामांकन में हमके लगा था कि मैं बड़ा भाग्यशाली हूँ। देवतुल जन, जनता से मेरा निहोरा है, भोजपुरिया जितने भी मेरा समाज है, मेरे फैंस हैं, सब लोगन से हमारे को न्योता कहब, निहोराबाद चिरोटी करब कि आप लोग कृपया पधारें। काशी के बाद सबसे हॉट सीट भारत की गोरखपुर है और सबकी देश की दुनिया की मीडिया की निगाहें गोरखपुर पर हैं कि यहाँ का चुनावी समर हमारी यशस्वी प्रधानमंत्री जी को कितने लाख वोट उनके झोली में डालकर उनको एक सशक्त नेता जो बन चुके हैं और सशक्त बनाए, ये तपोभूमि एक एक वोट गिरे, कल उसका निवेदन होगा। और कल सबसे बड़ा आकर्षण का केंद्र पूज्य महाराज जी का भाषण जो एक शंखनाद के रूप में पूर्वांचल की धरती पर गूंजेगा, वो कल क्या कहेंगे, तो मीडिया के लिए एक बहुत बड़ा आकर्षण होगा, क्योंकि हमको लगता है कल महाराज जी जरूर ऐसे सुंदर आशीर्वादी वचन, उनके आशीर्वचन होंगे जिसको देश की मीडिया के साथ-साथ गोरखपुर, पूर्वांचल और भारत बड़ा आनंदित होगा, उत्साहित होगा, ऊर्जावान होगा और यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी को जिताने के लिए पूर्वांचल की धरती आत्मा फूंक देगी। कल का दिन बड़ा दिन है, महादेव की कृपा होगी, मौसम भी साथ दे रहा है। हर हर महादेव कल होगा। कल शंखनाद नहीं, बहुत बड़ा नगाड़ा बजेगा महादेव का, जो हमको दिखाई दे रहा है।
नामांकन से पहले पूजा अर्चना भी कहीं करेंगे?
हम कल मंदिर जाएंगे गोरक्षनाथ बाबा में, वहां पर हम जाप करेंगे, बड़ा जाप होगा।
तो।